कृष्णा भक्तों, आप सबका मेरे इस YouTube चैनल पे आपका स्वागत है। आप सबसे गुजारिश है कि कृपया मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं ऐसे अन्य बहुत सारे अध्यात्म के संबंधित और एजुकेशन पर्पस के लिए मैं ये वीडियोस बनाते रहता हूँ, जिससे आपको कुछ सहायता प्राप्त हो। तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें कि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाए। आज हम तिलक लगाने के भाव, उसके संदर्भ में बारे में बात करेंगे और उसकी कुछ अन, बहुत ही कुछ विधियाँ जो हैं और भी हम इसके बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, श्रील प्रभुपाद जी कहते हैं तिलक लगाने के संबंध में, वो कहते हैं कि कलयुग में सोना या आभूषण प्राप्त करना, पहनना बहुत ही दुष्कर है, कठिन है। लेकिन फिर भी शरीर को सजाने के लिए एक और तरीका है। लोग आभूषण खरीदते हैं शरीर को सजाने के लिए, सुंदर दिखने के लिए। एक और तरीका है, श्रील प्रभुपाद जी बताते हैं कि जिससे शरीर को आप सजा सकते हैं, वो है तिलक। अगर आप तिलक लगाते हैं शरीर पे तो आप इस शरीर को आप शुद्ध कर सकते हैं और शुद्ध करके आप भगवान को प्रसन्न कर सकते हैं। आप दूसरी बात, स्नान करने के, स्नान और वस्त्र पहनने के उपरांत आपको अपने बारह जगहों पर शरीर के बारह स्थानों पर आपको तिलक लगाना चाहिए। और तिलक कैसा होना चाहिए? ऊर्ध्वपुंड्र, ऊपर की ओर होना चाहिए। हाँ, आगे बताऊंगा। ये उसी ऊर्ध्वपुंड के तिलक को कहा जाता है वैष्णव तिलक, विष्णु तिलक। और ध्यान रखिए कि कभी भी आप जहाँ स्नान करते हैं, स्नान घर में कभी भी आप तिलक ना लगाएं, ठीक है। तिलक लगाने का अर्थ होता है कि अब आप अपने को विभिन्न प्रकार की सेवाओं में संकलित करने वाले हैं। तो ऊर्ध्वपुंड तिलक होता कैसा है? ऊर्ध्वपुंड तिलक जो होता है वो हमारे माथे के बीच में दो सीधी रेखाएं ऊपर की ओर इंगित रहती है। ये क्या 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 रिप्रेजेंट करता है? और ये ये रिप्रेजेंट करता है, ये किसका प्रतीक है? ये शरणागति का प्रतीक है। ये भगवान की जो चरणें हैं और हमारा शीश जो है वो भगवान के चरणों में नतमस्तक है। पद्म पुराण यथा यजुर्वेद में भी कहा गया है, ऊर्ध्वपुंड चिन्ह जो है भगवान के चरण कमल है और हमारा शीश जो भगवान के चरण कमल पे लगा हुआ है, झुका हुआ है। ये हमारे शरणागति का प्रतीक है। ऊर्ध्वपुंड तिलक अगर आप मनमाने ढंग से ना लगाकर भगवान विष्णु के नाम का उच्चारण करते हुए, भगवान का नामों का स्मरण करते हुए, भगवान के पद कमलों का स्मरण करते हुए, राधा गिरधारी का स्मरण करते हुए भगवान के तिलक को, भगवान को आवाहन करिए और भगवान के तिलक को लगाइए।
और तिलक लगाने से हमारे आध्यात्मिक शक्ति का विकास भी होता है। साथ ही साथ यदि भक्त नाम लगाता है, भगवान का नाम उसका स्मरण करते हुए भगवान का तिलक लगाता है तो उसका शरीर ना एकदम शुद्ध हो जाता है और मंदिर की तरह उसका शरीर हो जाता है। और और साथ ही साथ भगवान की भक्ति में, भगवान की सेवा में भक्त जो है अपने इस शरीर को समर्पित कर देता है, शरणागति ले लेता है। ये ये रिप्रेजेंट करता है, ये दर्शाता है कि कितना शरणागत है वो। हाँ कहा जाता है कि अगर कोई भक्त अपने को बारह जगह तिलक लगाने के उपरांत अपने स्वयं को किसी दर्पण में या जल में अपने को देखता है तो वो भगवान के धाम को अवश्य जाता है। तीसरी बात कि हरि भक्ति विलास में कहा गया है कि अगर कोई तिलक लगाते समय सुव्यवस्थित ना हो, गलत ढंग से या टेढ़ा मेढ़ा लगा दिया गया हो तो भी उसका अपना एक महत्व है। फिर भी प्रश्न प्रयत्न करना चाहिए कि सही तरीके से तिलक लगाया जाए। आ, मध्य के भाग में होना चाहिए, सीधी दो लाइनें होनी चाहिए, नीचे तुलसी दल बनाते हैं हम लोग कि भगवान की जो प्रिया है वो तुलसी प्रिया है, राधा रानी है और हम उनके दास हैं। और श्रील प्रभुपाद जी ने आदेश दिया है कि जब गोपी चंदन चंदन लगाते हैं तो जब पानी डाल के आप गोपी चंदन लगाते हैं तो कभी गोपी चंदन नीचे ना गिर जाए, क्योंकि ये बहुत बहुमूल्य है। और हमेशा किसी अभी कभी कुछ कण गिर जाते हैं तो भाई गिरना नहीं चाहिए, गिर गया तो उसे तुरंत पोंछ दे, किसी के पैरों में ना लगे गोपी चंदन। ये बहुत शुद्ध चीज़ होती है। आप कभी द्वारका जाएंगे तो द्वारका के में एक गोपी चंदन, गोपी गोपी चंदन का गोपी कुंड है। गोपी कुंड से ही गोपी चंदन निकलता है, उसकी जो माटी है वो चंदन ही होती है। और स्नान के बाद सभी को बारह जगहों पे तिलक लगाना चाहिए। और बारह स्थान क्या है, कौन कौन से मंत्र हम उच्चारण करते हैं, हम आपको किसी और वीडियो में ज़रूर बताएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप हरे कृष्ण का महामंत्र का नियमित जप नहीं करते, साथ ही साथ आप किसी भी कुछ नियमों का पालन नहीं करते या किसी नियम का पालन नहीं करते, अगर आप ढंग से जो लिखित निम्नलिखित बातों का आप पालन नहीं करते, बेसिक चीज़ पालन नहीं करते, तो आपको तिलक एटलीस्ट बाहर मंदिर परिसर के बाहर तो नहीं लगाना चाहिए। मंदिर में आप लगा सकते हैं, मंदिर के बाहर नहीं। इससे ये होगा कि भगवान के नामों नाम खराब होगा, बाहर के लोग देखेंगे तो कहेंगे यार तो, तो ये गलत काम करता है और तिलक लगा घूम रहा है, तो मतलब ये यहाँ के जो रहने वाले जो लोग सेवा में हैं सब लोग ऐसा ही होंगे। इसलिए परंपरा का नाम या संस्था का नाम ना खराब हो, इसलिए आप तिलक जब आप नियम पालन नहीं करते हैं तो आप अब तिलक को लगाने की चेष्टा ना करें, ठीक है। हरे कृष्णा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही हमारे साथ में बने रहिए। हरे कृष्णा।